हेलो स्टूडेंट्स, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मेरे पास अपने मार्क्स कमेंट कर रहे हैं कि सर काउंसलिंग में क्या कॉलेज मिल सकता है, सर कैसे काउंसलिंग करवाएं। और सेकेंडली जो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है कि neet का रिजल्ट कब आएगा, ओ एम आर सीट कब डिस्प्ले की जाएगी। तो सबसे पहले आपको कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक हमारी वेबसाइट की लिंक मिलेगा, जहां जाके आप काउंसलिंग का जो प्रोसीजर है उसके लिए फॉर्म जो है भर सकते हैं। आपको फ्री काउंसलिंग जो होगी आपको दी जाएगी कि आप कैसे आपको काउंसलिंग करनी है, सब कुछ वहाँ पे आपको दिया जाएगा। सेकेंडली अब neet के रिजल्ट की बात करते हैं तो neet एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बाद यहाँ पे NTA के डायरेक्टर जो हैं विनीत जोशी सर, उनका यहाँ पे इंटरव्यू हुआ, जिसमें उनसे पूछा गया कि neet का रिजल्ट आप कब तक डिक्लेयर करेंगे। जैसे कि आपने देखा कि जेईई मेंस का रिजल्ट जो है वो काफ़ी जल्दी डिक्लेयर कर दिया गया, इतना जल्दी एक्सपेक्टेड भी नहीं हो रहा था। सिमिलरली उसी तरह उन्होंने बताया कि जो neet का रिजल्ट है वो मैक्सिमम ट्वेंटी डेज़ के अंदर अंदर यहाँ पे रिलीज़ कर दिया जाएगा। जेई का रिजल्ट एग्जाम एक ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन होता है और neet का एक ऑफलाइन एग्जाम हो जाता है, तो हर एग्जामिनेशन सेंटर से ओएमआर का कलेक्शन करना, चेकिंग करना, इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो उन्होंने मैक्सिमम बीस दिन का यहाँ पे बताया है, लेकिन आप मान के चलिए कि ट्वेंटी एट्थ और ट्वेंटी नाइन्थ यहाँ तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। रिजल्ट से पहले ओएमआर और आंसर की रिलीज़ करना, उसको चैलेंज देना, बच्चे उसको अपना देखते हैं, कोई क्वेश्चन आंसर जो है वो NTA ने गलत दिया उसको चैलेंज करते हैं। तो ये सब आपका मैं मानूँ तो अगर आप जो NTA का ट्रेंड रहा है उसके हिसाब से अगर देखें तो रिजल्ट के आठ दस दिन पहले ये होता है, तो आप एटीन तक मान सकते हैं कि आपकी ओएमआर डिस्प्ले कर दी जाएगी और मैक्सिममली ट्वेंटी एट तक आपका रिजल्ट जो है वो neet का डिक्लेयर कर दिया जाएगा। बिकॉज आगे चल के काफ़ी सारी प्रोसीजर होते हैं, काउंसलिंग दो राउंड काउंसलिंग होती है, उसमें ज़्यादा टाइम लगेगा। इस साल थोड़ा सा बोनस पॉइंट ये है कि aiims की काउंसलिंग जो है वो neet से ही होनी है, वरना पहले जो सीट लॉक डबल होती थी, neet के लिए भी बच्चे को सीट लॉक कर के रखते थे, aiims के लिए भी सीट लॉक करके रखते थे। तो जो रिजल्ट है वो रिजल्ट आपका आप मान के चलिए कि ट्वेंटी एट्थ तक आपका रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और भी कोई अपडेट मिलेगा तो मैं आपके साथ ज़रूर Share करूँगा।